चलिए आज आपको बताते हैं फतेहाबाद जिले के खूबसूरत शहर टोहाना के बारे में। टोहाना को धर्मनगरी भी कहा जाता है। नहरों के जाल से घिरे टोहाना को नहरों की नगरी के नाम से भी जाना जाता है। टोहाना हरियाणा के प्राचीन शहरों में से एक है। इसका इतिहास बहुत अनूठा है। यह पूरा इलाका संभवतः पांडवों और उनके उत्तराधिकारियों के राज्य का एक महत्वपूर्ण नगर था। ऋषि पाणिनि ने भी अपने ग्रंथ में शहर का जिक्र किया है। प्राचीन समय में इसका नाम तोशयाना था, तो बाद में टोहाना हो गया। ऐसा माना जाता है कि टोहाना को पटियाला के, के प्रमुख की ओर से कब्जा लिया गया था। कभी टोहाना के आसपास का क्षेत्र रेगिस्तान भूमि हुआ करता था। रेगिस्तान की इस तस्वीर को बदला टोहाना से ही ताल्लुकात रखने वाले पद्म विभूषण इंजीनियर कंवर सेन गुप्ता ने। भाखड़ा डैम की परिकल्पना को मूर्त रूप से देने वाले राय सेन गुप्ता ने टोहाना में बलियाली हेड का निर्माण करवाया। इस इलाके में पानी आया तो यहाँ का खेती संवर गई। अगर टोहाना की संस्कृति, अर्थव्यवस्था और भाषा की बात करें तो टोहाना में मुख्य रूप से हिंदू, सिख और जैन समाज के लोग निवास करते हैं। यहाँ पर अधिकांश लोग पंजाबी, हिंदी भाषा बोलते हैं। अर्थव्यवस्था पूरी तरह से ही खेती पर टिकी है। यह पूरा क्षेत्र व्यापार और खेती के नजरिए से काफ़ी समृद्ध माना जाता है। इस क्षेत्र में पंजाबी, हिंदी के अलावा हरियाणवी, बागड़ी और सराइकी भाषाएं आम हैं। इस छोटे से शहर का सबसे मजबूत हिस्सा सांप्रदायिक सद्भाव है। टोहाना आजकल आसपास के क्षेत्रों के लिए एक प्रमुख चिकित्सा केंद्र के रूप में भी विकसित हो रहा है। टोहाना की अनाज मंडी यहाँ की अर्थव्यवस्था का बड़ा केंद्र है। टोहाना अनाज मंडी आसपास के कई गांवों का मुख्य कारोबारी केंद्र भी है। टोहाना में धान, कपास, गेहूं, सरसों जैसी फसलें अधिक होती हैं। टोहाना उत्तरी रेलवे द्वारा दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, लुधियाना, अमृतसर, जम्मू, बठिंडा, फरीदकोट, फिरोजपुर और अन्य प्रमुख शहरों से सीधा जुड़ा हुआ है। यहाँ का सड़क नेटवर्क भी काफ़ी मजबूत है। रेलवे नेटवर्क की बात करें तो टोहाना में दो रेलवे स्टेशन है, एक शहर के बिल्कुल मध्य में और दूसरा करीब दो किलोमीटर की दूरी पर गांव जमालपुर में है। टोहाना में एक बड़ा बस स्टैंड है जहां से अंतर्राज्यीय बसें चलती हैं। टोहाना शहर का जिक्र हो और यहाँ पर बने खूबसूरत और मनोरमा टोहाना हेड की बात ना हो तो टोहाना की कहानी अधूरी रह जाएगी। टोहाना शहर में सात नहरें हैं। इस छोटे से शहर का मुख्य आकर्षण भाखड़ा में नहर के प्रमुख कार्यों के पास स्थित बलियाला गेस्ट हाउस है। यहाँ पर भाखड़ा नंगल मुख्य शाखा नहर के पानी के सात अलग अलग चैनलों में उप वितरण का आनंद ले सकते हैं। इसलिए यह शहर सात नहरों से घिरा हुआ है। अब टोहाना प्रशासन द्वारा शहर के इस मुख्य आकर्षण केंद्र को एक भव्य पर्यटन स्थल के रूप में भी विकसित किया जा रहा है। नहरों की नगरी टोहाना में यह हेड पर्यटन का हब बन रहा है। यह हेड बना तो हरियाणा और की राजस्थान की खेती भी संवर गई। जितना खूबसूरत यह हेड है उतनी खूबसूरत और रोचक कहानी इस हेड को बनाने की भी है। आज़ादी से पहले देश में भाखड़ा डैम बनने की पहल हुई। दीनबंधु सर छोटूराम की ओर से की गई पहल जिस शख्स ने पूरा किया वो थे टोहाना के ही रहने वाले। जी हाँ, टोहाना के कंवर सेन गुप्त।
देश के जाने माने इंजीनियर। देश आज़ाद होने के बाद उन्नीस सौ अड़तालीस में इस परियोजना पर काम शुरू हुआ। चीफ इंजीनियर कंवर सेन के निर्देशन में उन्होंने नेहरू के आगे एक अनूठी शर्त रख दी, अपने शहर टोहाना में हेड बनाने की। तभी टोहाना में यह बलियाली हेड बना। जी हाँ, आज इस हेड से सात अलग अलग नहरें निकल रही हैं। एक बड़ी नहर राजस्थान के गंगानगर में जाती है, कुछ सिरसा में भी जाती हैं। हेड पर एक रेस्ट हाउस भी बना हुआ है। यहाँ का मोहक दृश्य हर किसी को अपनी ओर खींचता है। ऐसे में लोग यहाँ पिकनिक मनाने आते जाते रहते हैं। अब अगर राजनीतिक दृष्टि से टोहाना की बात करें तो टोहाना ने सियासत में भी अपनी एक अलग पहचान बनाई है। सरदार हरपाल सिंह उन्नीस सौ सतासठ से कई बार टोहाना से विधायक के रूप में जीते और हरियाणा सरकार में मंत्री भी रहे। उनके बेटे सरदार परमवीर सिंह भी हुड्डा सरकार में कृषि मंत्री रहे। टोहाना से ताल्लुकात रखने वाले सुभाष बराला 2014 से टोहाना से विधायक चुने गए। वे भारतीय जनता पार्टी के प्रदेशाध्यक्ष भी रहे। वर्तमान में जजपा के देवेंद्र बबली यहाँ से विधायक हैं। इसके अलावा करम सिंह डागरा, निशान सिंह, कामरेड हरपाल सिंह, विनोद मीडिया, विनोद मड़िया व हनुमान बिश्नोई भी यहाँ से विधायक हैं। अब अगर टोहाना की आबादी की बात करें तो 2011 की भारत जनसंख्या भारत की जनगणना के अनुसार टोहाना की आबादी तिरसठ हज़ार आठ सौ इकहत्तर थी। अब अनुमानित आबादी अस्सी हज़ार के करीब है। टोहाना में मनोरंजन की दृष्टि से कई पार्क हैं और अब एक आधुनिक पीवीआर भी है। हमारी खास रिपोर्ट।